Audio Jungle.
नमस्कार। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर बिहार के Samastipur जिला से आ रही है, जहां विभूतिपुर प्रखंड के पतैलिया गांव स्थित पुस्तकालय भवन में भाकपा माले जिला कमेटी की दो दिवसीय बैठक का शुभारंभ रविवार 14 जुलाई को दिवंगत कम्युनिस्ट नेता कॉमरेड रामदेव वर्मा जी के प्रतिमा पर माल्यार्पण कर तथा श्रद्धांजलि सभा का आयोजन कर किया गया। आयोजित इस बैठक को संबोधित करते हुए पार्टी पोलिट ब्यूरो सदस्य सह मिथिलांचल प्रभारी धीरेन्द्र झा ने कहा कि हाल में ही संपन्न उपचुनावों के नतीजों ने एक बार फिर दर्शाया है कि लोग मोदी और शाह की राजनीति से उब गए हैं। भाजपा के द्वारा तेरह सीटों के इस उपचुनाव में महज दो सीट जीतना इसी का प्रमाण है। उन्होंने यह भी कहा कि भाजपा के दमनकारी, महंगाई, बेरोजगारी वाली अडानी अंबानी की सरकार से जनता मुक्ति चाहती है। मोदी सरकार अभी भी बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देने से नकार रही है, जबकि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिलने से विकास की रफ्तार तेज हो जाएगी। अगर भारत सरकार इस बार भी बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देने से पीछे हटती है तो विधानसभा चुनाव में भाजपा और जदयू दोनों को भारी फजीहत का सामना करना पड़ेगा। बैठक में मौजूद पार्टी केंद्रीय कमेटी की सदस्य सह पूर्व विधायक मंजू प्रकाश ने कहा कि विगत विधानसभा चुनाव का परिणाम और मौजूदा लोकसभा चुनाव का नतीजा यह दर्शाता है कि भाकपा माले की बढ़ी हुई और सम्मानजनक भागीदारी से इंडिया गठबंधन की सरकार बनेगी और भाजपा जदयू के इस तिकड़मबाजी का जवाब भी दिया जाएगा। इस दौरान उन्होंने यह भी कहा कि दक्षिण बिहार में जारी भाकपा माले का तेवर वाला आंदोलन उत्तर बिहार में भी तेज किया जाएगा। आयोजित इस बैठक में जिला कमेटी सदस्य सुरेंद्र प्रसाद सिंह, वंदना सिंह, महावीर पोद्दार, रामचंद्र पासवान, लोकेश राज, दिनेश कुमार, जीबच पासवान, उपेंद्र राय, गंगा प्रसाद पासवान, राजकुमार पासवान, रोशन कुमार, फूल बाबू सिंह, संजीत पासवान, मनीषा कुमारी, अजय कुमार, अनिल चौधरी, ललन कुमार आदि मौजूद रहे। अभी तक के लिए बस इतना ही। नमस्कार।
रामदेव वर्मा अमर रहे। अमर रहे, अमर रहे। चाची विष्णुदेव यादव अमर रहे। अमर रहे, अमर रहे। चाची विष्णुदेव यादव अमर रहे। अमर रहे, अमर रहे। चानो पासवान अमर रहे। अमर रहे, अमर रहे। चानो पासवान अमर रहे। अमर रहे, अमर रहे। मनोज।